सो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? उम्मीद है कि आप अच्छे होंगे। लेकर हाजिर हैं आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट वीडियो। दोस्तों आपके लिए खुशखबरी आ चुकी है, आईसीजी की तरफ से आपके लिए एक अपडेट आया है और अपडेट की आप पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। जो हमने आपसे बहुत पहले कहा था वही हो चुका है, तो स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी देंगे, तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखना, हो सके तो इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलते अब हम आईसीजी की साइट पर। दोस्तों अब हम आ चुके हैं आईसीजी के लॉगिन अकाउंट पर, तो यहाँ पर आपको आना, ठीक है। और आपको बता दें आज क्या अपडेट आया है। जो हमने आपसे बहुत पहले कहा था कि आपका पेपर नेविक, DB, GD और यांत्रिक का हिंदी और इंग्लिश दोनों में होने वाला है, और वही हुआ, हंड्रेड परसेंट दोस्तों कंफर्म हो चुका है आज। जी हाँ दोस्तों, यदि आप नेविक, DB, GD तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए खुशखबरी आ चुकी है। अब आप हिंदी में भी अपना पेपर दे सकते हो। पेपर आपका होने वाला इंग्लिश में भी होगा और हिंदी में भी होगा। अब बहुत बच्चे हमसे कह रहे थे कि नहीं सर इंग्लिश इंग्लिश में होगा हमारा पेपर। नहीं मेरे भाई, हम आपको पहले बता चुके थे कि आपका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में होने वाला है। ऐसा नोटिफिकेशन में कहीं जिक्र नहीं किया गया, कहीं लिखा नहीं गया है कि खाली आपका इंग्लिश इंग्लिश में होने वाला है। अब आपके सामने क्लियर हो चुका, एक बार हम आपको दिखा देते हैं, ठीक है। तो आप सीधे देख सकते हो, मॉक एग्जाम पर आपको जाना है और यहाँ पर क्लिक करना है। इससे आपको पता चलेगा कि आपका एग्जाम कैसा आने वाला, कैसे क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। यदि आप डीबी की तैयारी कर रहे हो, जीडी की और यांत्रिक की, तो डीबी वालों को यहाँ पर क्लिक करना है, जीडी वालों को यहाँ पर और यांत्रिक वालों को यहाँ पर। ये सैम्पल क्वेश्चन पेपर है, किस तरह का पेपर आने वाला है और कैसे क्वेश्चन आने वाले हैं। तो हम जीडी में अप्लाई करते हैं तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा दोस्तों। और आपको हम बता दें, यहाँ पर हॉल टिकट नंबर मेंशन करना है, आपको डालना है, और ईमेल आईडी जो आपने फॉर्म भरते समय डाला था। इसी तरह से आपका एग्ज़ाम होने वाला है। एग्ज़ाम कंप्यूटर पर दोस्तों ऐसे होगा जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे, ठीक है। ये वाली बात भी आप समझ गए होगे। उसके बाद क्या करना है, आपको लॉगिन कर देना, ठीक है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने एक और इंटरफेस आएगा, तो इस तरह से दोस्तों फ्रंट पेज आ जाएगा। क्लियर दे रखा है कि आपका पेपर हिंदी और इंग्लिश दोनों में होने वाला, टेंशन फ्री हो जाओ। अब हिंदी मीडियम वाले बच्चे आराम से दे पाएंगे पेपर और इंग्लिश मीडियम वाले भी, ठीक है। आपका पेपर दोनों में होने वाला है। बाकी आप पढ़ लो दोस्तों, इसमें साफ साफ दे रखा है। और एक ही दिन आपका पेपर होगा, डीबी का भी और जीडी का भी। हम आपको पहले बता चुके हैं इसके बारे में भी, कल ही वीडियो डाला था दोस्तों और बहुत पहले ही वीडियो बनाकर डाल चुके हैं और साफ साफ बताते हैं जो ही बताते हैं। सभी डाउट हम आपके एग्जाम से पहले पहले क्लियर कर दिए हैं और बाकी आप देख लेना, आपको चैनल पर वीडियो मिल जाएगा। और बता दें हम आपको डीबी का एग्जाम होगा, उसमें साठ क्वेश्चन आने वाले हैं, पैंतालीस मिनट आपको दिए जाएंगे। क्लियर आप सभी देख सकते हो। आगे बात करते हैं हम जीडी एग्जाम में दोस्तों तीस मिनट आपको दिए जाएंगे, उसमें आपको पचास क्वेश्चन करने होंगे। सब कुछ दे रखा, आप आराम से पढ़ लेना। उसके बाद क्या करना, नीचे जाना, नीचे जाने के बाद सब अब हिंदी में दे रखा है, यहाँ पर दे रखा है स्टार्ट एग्जामिनेशन, तो क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने पेपर आ जाएगा, जिस तरह से पेपर आने वाला है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ सबको दे रखा है। तो ये जीडी का एग्ज़ाम पेपर है और आप सभी देखो, अपना स्कोर चेक करो, आपको कितना आता है कितना नहीं आता है। बाकी इससे आपको अंदाज़ा होगा किस तरह के क्वेश्चन आने वाले हैं, कैसा पेपर आएगा, किस तरह से हमें करना है, सब कुछ जानकारी इसमें दे दी है। और एग्जाम देने से पहले पहले आप स्कोर जरूर चेक करके जाना कि कितने आ रहे हैं दोस्तों आपके नंबर, ठीक है। इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा। यहाँ पर सेशन दे रखा है, सेशन आईडी और टाइमर दे रखा है, और कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं वो भी आपको पता चलेगा यहाँ पर, और कितने क्वेश्चन है वो भी आपको पता चलने वाला, ठीक है। तो नीचे जाना है आपको, नीचे जाने के बाद क्लियर आप सभी के सामने आ चुका है। ये क्वेश्चन इंग्लिश में और ये क्वेश्चन हिंदी में। पेपर आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में होने वाला है, कंफर्म हो चुका है मेरे भाइयों। अब आपके सामने हमने क्लियर कर दिया है। तो आज यही अपडेट था आईसीजी की तरफ से, और हमने आपको बता दिया पल पल की जानकारी आपके लाते रहते हैं। यदि आप चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। और हम टेलीग्राम पर आ गए, आप टेलीग्राम पर जाइए, Gee Study सर्च कर लेना, आपके सामने अकाउंट आ जाएगा, ज्वाइन कर लेना। कुछ भी अपडेट आता है सबसे पहले हम आपको टेलीग्राम बताते हैं, तो ज्वाइन कर लेना। तो आप सभी अपना स्कोर देखो, जैसे ये क्वेश्चन है तो इसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसका राइट आंसर आप चेक करो दोस्तों कौन सा लगाना, डी बी सी, तो देख लेना दोस्तों। यदि आपको ये क्वेश्चन नहीं आता है तो नेक्स्ट आगे बढ़ जाओ, एक बार हमको दिखा देते हैं। छठा क्वेश्चन हम देखते हैं, चेक करते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आ जाएगा। फोर्टी सेवन क्वेश्चन, अड़तालीस, उनचास, पचास। तो टाइम वेस्ट मत करना दोस्तों, जो क्वेश्चन आता है उसे अटेम्प्ट करो पहले। और पहले बता दे रहे हैं नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होने वाली है, तो इसका बेनिफिट आपको अलग मिलेगा। तो इस तरह से आप अपना पेपर कर सकते हैं और आपके सामने आ चुका है, इससे आपको आस-, आसानी पड़ जाएगा दोस्तों। अब मोबाइल से चेक करो दोस्तों, हम मोबाइल से चेक कर रहे हैं। जो जो क्वेश्चन आते हैं सबसे पहले वो अटैम्प्ट करने हैं आपको, जिससे कि टाइम आपके पास बचे। और बाकी जो नहीं आता है तो उसे पेलना दोस्तों, क्योंकि नेगेटिव मार्क इसमें नहीं होने वाली है। डीबी वाले आप साठ में साठ पे लेके आना दोस्तों, पूरे में से पूरे करके आना। जीडी वाले दोस्तों एक सौ दस में से एक सौ दस करके आना, ठीक है मेरे भाइयों। तो जो जो आते हैं वही करके आना है। इसमें दे रखा दोस्तों चौबीस, पच्चीस, जो सा क्वेश्चन आता है उसको चेक करते हैं ना, छब्बीस, अट्ठाईस, इस तरह से आपको पेपर करना है। सब कुछ जानकारी दे दी है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में इंपॉर्टेंट टॉपिक से। आप तैयारी करते हो अपना ख्याल रखना। जय हिंद।